Hello guys, welcome to Study Skill Success. यार ये वीडियो आप सभी neet 21 एस्पिरेंट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, because इस वीडियो में मैं जो डाउट्स आप सबके सॉल्व करने वाला हूँ वो ऑलमोस्ट सभी स्टूडेंट्स के डाउट है। सो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड इंपॉर्टेंट है, then video को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अब क्या हुआ था ना कि जिस टाइम री नीट एग्जामिनेशंस का इशू चल रहा था उस टाइम मैंने एनटीए को एक मेल किया था एज ए स्टूडेंट। उस मेल का एनटीए ने रिप्लाई किया है और उस रिप्लाई में ना सिर्फ री नीट एग्जामिनेशन के डाउट को सॉल्व किया गया है बल्कि ऑलमोस्ट जितने भी डाउट्स आप सबके बनते हैं उन सभी डाउट्स को सॉल्व कर दिया है। तो एक एक करके सभी डाउट्स को कवर करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं हमारा पहला डाउट जो कि है ओटीपी इशू। अब काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का ओटीपी को लेकर इशू आ रहा है कि उनका जो वन टाइम पासवर्ड है जिसे हम ओटीपी बोलते हैं वो उनके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर उन्हें नहीं मिल रहा है। तो एनटीए ने बोला है कि इस इशू को सॉल्व कर दिया गया है, आप दोबारा से ट्राई कीजिएगा। अब आपको जो ओटीपी है वो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर या फिर रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर मिल जाएगा। ठीक है, first. Second, mistake in bubbling. अब जब हमने neet 21 का एग्ज़ाम दिया था तो उस समय हमें ओएमआर शीट में कुछ बबल्स को फिल करना पड़ा था, कुछ क्या ऑलमोस्ट सभी बबल्स को फिल करना पड़ा था। तो उन बबल्स फिलिंग में अगर आपसे कुछ मिस्टेक हुई है तो घबराइएगा मत, उन मिस्टेक्स का आपके रिजल्ट्स पर कोई भी नेगेटिव इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ऐसा एनटीए का कहना है। तीसरा जो है वो करेक्शन इन पर्टिकुलर्स। आपको फेज़ टू के रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गए हैं जो कि करने कंपलसरी हैं, और इन फेज़ टू के रजिस्ट्रेशन में आप कुछ करेक्शंस भी कर सकते हैं, जैसे कि आपकी डेट ऑफ बर्थ हो गया, आपका रजिस्टर्ड ईमेल आईडी होगी, आपकी कैटेगरी होगी, ये कुछ पर्टिकुलर कॉलम्स हैं जी हाँ जिन पर आप करेक्शन भी कर सकते हैं। नंबर चार दिया गया है रिफंड ऑफ डुप्लीकेट पेमेंट। अब काफ़ी बार स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि अपनी जो पेमेंट है वो दो बार कर देते हैं। ठीक है, एक बार पेमेंट होगी लेकिन दोबारा कर देते हैं, और कई बार क्या होता है नेटवर्क इशू की वजह से आपका जो पेमेंट है वो दोबारा हो जाता है। तो ऐसे में एनटीए ने बोला है कि आप घबराइएगा मत, अगर आपकी डुप्लीकेट पेमेंट हुई है यानी कि दो बार पेमेंट हुई है तो वो रिफंड कर दी जाएगी जिस अकाउंट से आपने पेमेंट की है उसी अकाउंट में। ठीक है, नंबर पाँच, phase two, second phase in NEET UG online application. Phase two के जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो एक अक्टूबर से स्टार्ट हुए हैं और दस अक्टूबर तक चलने वाले हैं। दोबारा आपको इसका मौका नहीं दिया जाएगा, एक ही मौका मिलेगा, तो आप इनके रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा। अगर आप रजिस्ट्रेशन नहीं करते हैं तो आपके एप्लीकेशन फॉर्म को रिजेक्ट जो है वो कर दिया जाएगा, ऐसा एनटीए का कहना है। नंबर छः आपका री एग्जामिनेशन को लेकर दिया गया है। तो इसमें एनटीए ने बोला है the NEET UG 21 is already held on twelfth, uh, twelfth September 2021. Till now there is no such possibility of re-examination for NEET UG 2021. ठीक है, तो एनटीए ने साफ बोल दिया है कि कोई भी पॉसिबिलिटी नहीं है री नीट के एग्जामिनेशंस को लेकर, क्योंकि आपका जो नीट का एग्जामिनेशन है वो ऑलरेडी ट्वेल्थ सितंबर को कंडक्ट करवा लिया गया है। उसके बाद आता है कास्ट सर्टिफिकेट। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के सर्टिफिकेट्स को लेकर डाउट थे, तो इस पर उन्होंने बोला है कि NTA is the exam conducting body, Verification of the document is done at the time of counselling. General, EWS, SC, ST, OBC and PWD candidates will be required to produce the original certificate as per prescribed formats issued by the competent authority. ठीक है, तो एनटीए ने बोला है कि एनटीए सिर्फ एक एग्ज़ाम कंडक्टिंग बॉडी है, वो किसी भी प्रकार का कोई भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं करती है। आपके जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होंगे वो काउंसलिंग के टाइम एमसीसी द्वारा करवाए जाएंगे। ठीक है, तो अभी आपको किसी भी प्रकार की कोई भी डॉक्यूमेंट्स की नीड नहीं है, अभी सिर्फ आपको बेसिक डिटेल्स ही फिल करनी है। जो डॉक्यूमेंट्स होंगे वो आपको काउंसलिंग टाइम साथ में लेके जाने होंगे, जहां पर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। अब यहाँ पर नंबर आठ और लास्ट दिया गया है eleventh class details, already video बना चुका हूँ। Candidate are informed that eleventh class detail are not mandatory. Candidate can leave the column empty if they don't have the details. अगर आपके पास इलेवेंथ की डिटेल्स नहीं है तो आप उस कॉलम को खाली छोड़ सकते हैं, एम्प्टी छोड़ सकते हैं, क्योंकि जो इलेवेंथ की डिटेल्स है वो मैंडेटरी नहीं है। तो ये कुछ आठ डाउट्स हैं जो कि एनटीए ने सॉल्व किए हैं अपने ईमेल के माध्यम से। अब इनका स्क्रीनशॉट मैं ऑलरेडी मेरे Telegram चैनल पर डाल चुका हूँ, वो अगर आपने नहीं देखा है तो वहाँ से जाके उस स्क्रीनशॉट को आप देख सकते हैं। तो यार ये कंप्लीट वीडियो थी जिसमें मैंने ऑलमोस्ट सभी जितने भी phase 2 registration को लेकर डाउट्स आ रहे थे या और भी कोई नीट एग्जामिनेशन को लेकर डाउट थे, उन सभी को कवर कर दिया है। उम्मीद है कि आपको पूरी जानकारी पसंद आई होगी। इसके अलावा भी अगर आपके कुछ डाउट्स बच जाते हैं तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, मैं उन डाउट्स पर भी एक सेपरेट वीडियो आपको दे दूंगा। बाकी यार ये वीडियो कैसी लगी उसके बारे में कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं ऐसी ही किसी न्यू अदर वीडियोस में, तब तक के लिए good luck and have a nice day.